सब्सक्राइब करिए रेसिपीज विद रिया को और मेरी वीडियो सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन दबाएं हेलो फ्रेंड्स रेसिपीज विद रिया में आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ हेल्दी यपी नूडल्स की रेसिपी हम जब भी कभी नूडल्स काते हैं चाहें हम किसी भी ब्रांड का नूडल्स काएं हमें यही लगता है कि यह काफी अनहेल्दी फूड है लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि यपी नूडल्स का कौन सा पैकेट काफी हेल्दी होता है साथ ही उसका reason भी दूँगी कि वो healthy क्यों है और हम yuppie noodles को किस तरह से और healthy बना सकते हैं ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी अब आप बे फिक्र होकर अपने बच्चों को noodles खिला सकते हैं ये काफी healthy भी होते हैं और उतने ही tasty भी होते हैं तो अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगे तो मेरी वीडियो के नीचे like का बटन दबाएं comment करें और मेरे चैनल को subscribe करें आईए देखते हैं healthy yuppie noodles बनाने के लिए हमें किन-किन चीजों की ज़रूरत पड़ेगी बारीक कटा हुआ एक टमाटर बारीक कटा हुआ एक प्याज 1 फोर्थ टी स्पून नमक नमक बहुत थोड़ा ही यूज करें क्योंकि यपी के मसाले में भी नमक होता है 1 टेबिल स्पून कौन के दाने 1 टेबिल स्पून मतर मैंने यहाँ frozen मतर यूज की है लेकिन उसके लिए पहले मतर को उबाल ले एक गाजर बारीक कटी हुई मैंने यहाँ यूपी नूडल्स के 10 रूपीज वाले दो पैकेट लिए है यह जो orange पैकेट में नूडल्स आते हैं यह काफी healthy और tasty दोनों होते हैं आप पीछे ingredients चेक करेंगे इसके तो यहाँ लिखा होता है wheat floor 81.8% तो इस नूडल्स में wheat floor की मातरा काफी जादा है तो यह काफी healthy नूडल्स है तो आईए हम इन नूडल्स को और जादा healthy कैसे बना सकते हैं चलिए बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हम एक pan गरम होने रख देंगे इसमें डालेंगे oil जब oil अच्छा गरम हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ प्यास और 2-3 मिनिट के लिए प्यास को fry करेंगे प्यास अच्छे से fry हो गया है अब हम इसमें डालेंगे गाजर, टमाटर, मटर, कॉंट्स के दाने और साथी हम इसमें डाल देंगे नमक नमक डालने से हमारी सबजियां थोड़ा जल्दी थोड़ी सॉफ्ट हो जाएगे नमक डालने के बाद एक बार इसे मिला देंगे और लो मीडियम फ्लेम पर हम इसे ढख का छोड़ देंगे जिससे की हमारी सबजियां थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएगे 2-3 मिनिट बाद हम सबजियों को चेक कर लेते हैं हमारी सबजیاں अच्छ से शॉफ्ट हो गई है अब हम इसमे पानी अड़ करेंगे तो यहां मैं देड़ कप पानी डाल रही हूँ पहले हमें इसमे अभी नूडल्स अड़ नहीं करने है हमें पहले पानी में अच्छे से बॉल आने देना है जब पानी में अच्छे से बॉil आ जाएगा तब हम इसमें नूडल्स रखेंगे मैंने यहाँ नूडल्स को तोड़ा नहीं है क्योंकि तोड़ने से नूडल्स बहुत छोटे हो जाते हैं तो यहाँ मैंने साबुत नूडल्स को इस तरह से रख दिया है अब मैं इसमें आधा का पानी उपर से डाल दूगे जिससे नूडल्स थोड़े से उपर से भी सॉफ्ट हो जाए और एक मिनिट के लिए लो मीडियम फ्लेम पर इसे पकने देंगे एक मिनिट पाद हम नूडल्स को पलट देंगे इससे जो नीचे के नूडल्स है वो सॉफ्ट हो गए है अब पलट देंगे तो दूसरे साइट के नूडल्स भी सॉफ्ट हो जाएंगे अब मैं इसमें मसाला डाल दूँगे अच्छे से मिला देंगे इसे एक बार इसे मिलाते समय ध्यान रखें कि बहुत हलके हाथों से नूडल्स को मिलाएं अगर आप जाधा तेस हाथों से मिलाएंगे तो नूडल्स टूट भी सकते हैं अब हम इसे दो से तीन मिनिट के लिए लो मीडियम फ्लेम पर ढखकर छोड़ देंगे दो से तीन मिनिट बाद ये देखिए हमारे नूडल्स बिलकुल बनकर तयार हो गए हैं ये देखिए इसमें इतना पानी अगर रह जाता है यानि हमारे नूडल्स बिलकुल रेडी हैं अब मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है इसे में दो मिनिट के लिए ऐसे ही ढखकर छोड़ दूँगी दो मिनिट बाद बिलकुल हमारे नूडल्स बनकर तयार हैं मैं आपको पास से दिखा देती हूँ ये देखिए बिलकुल भी चिपक नहीं रहे हैं नूडल्स काफी सारी वेजिटेबल्स हैं तो ये काफी हेल्दी नूडल्स हैं हेल्दी हिपी नूडल्स बनकर तयार हैं ये जितने हेल्दी हैं उतने ही टेस्टी भी हैं इस रेसेपी को ज़रूर ट्राइ कीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताईए आपको कैसी लगी और इस recipe को अपने friends के साथ share करना ना भूले Thanks for watching